ये आकाशवाणी रायपुर है। प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ मैं विभाष कुमार झा। और अब पेश हैं आज के मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री कल वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए पुडुचेरी में आयोजित पच्चीसवें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का उद्घाटन करेंगे। कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए राज्य सरकार ने मंत्रालय और सभी विभागाध्यक्ष दफ्तरों के अधिकारियों तथा कर्मचारियों के लिए घर से ही कार्य करने के संबंध में जारी किए निर्देश। राज्य के स्वास्थ्य विभाग ने होम आइसोलेशन से डिस्चार्ज के संबंध में नए दिशा निर्देश जारी किए। डिस्चार्ज से पहले कोरोना जांच की जरूरत नहीं। और प्रदेश में अगले चौबीस घंटों के दौरान अनेक स्थानों पर हल्की से मध्यम वर्षा होने के साथ ही कुछ स्थानों पर ओले गिरने की संभावना। और अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कल सुबह साढ़े दस बजे वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए पुडुचेरी में आयोजित पच्चीसवें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का उद्घाटन करेंगे। स्वामी विवेकानंद की जयंती पर आयोजित इस महोत्सव का उद्देश्य युवाओं को राष्ट्र के विकास के लिए संगठित और प्रेरित करना है। इस कार्यक्रम को पूरे देश में प्रसारित किया जाएगा। इस अवसर पर प्रधानमंत्री मेरे सपनों का भारत और भारतीय स्वाधीनता आंदोलन के गुमनाम नायकों पर केंद्रित निबंधों का अनावरण करेंगे। साथ ही मध्यम, लघु और सूक्ष्म उद्योगों के प्रौद्योगिकी केंद्र तथा मुक्ताकाशी ऑडिटोरियम का उद्घाटन भी करेंगे। रायपुर स्थित नेहरू युवा केंद्र के जिला अधिकारी अर्पित तिवारी ने बताया कि छत्तीसगढ़ के अबूझमाड़, बस्तर, सुकमा और बीजापुर जैसे सुदूर क्षेत्रों के आदिवासी युवाओं को भी इस आयोजन से जोड़ने के प्रयास किए जा रहे हैं। इस कार्य में नेहरू युवा केंद्र के युवा मंडल और विभिन्न शिक्षण संस्थानों का सहयोग भी लिया जा रहा है। इस महोत्सव के दौरान नेहरू युवा केंद्र द्वारा ग्रामीण क्षेत्रों में कोरोना से बचाव के निर्देशों का पालन करते हुए विभिन्न खेलकूद, कौशल विकास और रक्तदान सहित सांस्कृतिक और जागरूकता कार्यक्रमों का आयोजन किया जाएगा। प्रदेश के कोरोना प्रदेश में कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए राज्य सरकार ने मंत्रालय और सभी विभागाध्यक्ष दफ्तरों के अधिकारियों तथा कर्मचारियों के लिए घर से ही कार्य करने के संबंध में निर्देश जारी किए हैं। इसके तहत कोरोना संबंधी असुविधा होने पर सचिव और विभागाध्यक्ष अपने घर से ही कार्य कर सकेंगे। इसके साथ ही जिन कर्मचारियों की ड्यूटी मंत्रालय और विभागाध्यक्ष भवन में नहीं है, वे भी घर से ही कार्य कर सकेंगे। अधिकारियों और कर्मचारियों से कहा गया है कि वे अपने विभाग में तात्कालिक महत्व के दस्तावेजों को अलग कर लेवें ताकि निर्धारित समय सीमा के भीतर उन पर कार्रवाई की जा सके। सभी अधिकारियों और कर्मचारियों को पूर्व अनुमति के बिना मुख्यालय नहीं छोड़ने के निर्देश दिए गए हैं। साथ ही मोबाइल फोन के जरिए अपने संबंधित अधिकारियों के संपर्क में रहने को भी कहा गया है।
प्रदेश में इन दिनों कोरोना संक्रमण के मामले लगातार बढ़ रहे हैं। इस समय प्रदेश में संक्रमण की दर बढ़कर लगभग आठ प्रतिशत हो गई है। कल प्रदेश में कोरोना संक्रमण के चार हजार एक सौ बीस नए मामले सामने आए। इस बीच स्वास्थ्य विभाग ने होम आइसोलेशन से डिस्चार्ज के संबंध में नए दिशा निर्देश जारी किए हैं। इसके अनुसार होम आइसोलेशन में इलाज करा रहे कोरोना संक्रमित मरीजों को उनके पॉजीटिव पाए जाने की तिथि से कम से कम सात दिनों में इस स्थिति में छुट्टी दी जा सकती है यदि उन्हें आखिरी तीन दिन बुखार नहीं आया हो। ऐसे मरीजों के डिस्चार्ज से पहले कोरोना जांच करने की जरूरत नहीं है। उधर रायगढ़ जिले के एसईसीएल खदान क्षेत्र की सुरक्षा में तैनात त्रिपुरा राइफल के सोलह जवान कोरोना पॉजीटिव पाए गए हैं। इसके बाद पूरे खदान क्षेत्र को बंद कर दिया गया है। इधर कोरबा जिले के जिला सहकारी केंद्रीय बैंक की जमनीपाली शाखा के पांच में से तीन कर्मचारी कोरोना संक्रमित हो गए हैं। इस वजह से आज और कल को सावधानी के तौर पर इस बैंक में बैंकिंग कार्य बंद रखने की घोषणा की गई है। छत्तीसगढ़ राज्य सूचना आयोग में सूचना का अधिकार अधिनियम के तहत द्वितीय अपील और शिकायत के प्रकरणों की सुनवाई वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से मुख्य सूचना आयुक्त और राज्य सूचना आयुक्तों के द्वारा की जा रही है। कोरोना संक्रमण को देखते हुए राज्य सूचना आयोग में सभी प्रकरणों की सुनवाई के लिए शिकायतकर्ता और प्रथम अपीलीय अधिकारी सहित बाहरी व्यक्तियों की उपस्थिति को प्रतिबंधित कर दिया गया है। उधर दुर्ग जिले में भी कोरोना संक्रमण के बढ़ते आंकड़ों को देखते हुए जिला और सत्र न्यायाधीश राजेश श्रीवास्तव ने निर्देश दिए हैं कि इस महीने के अंत तक रिमांड, जमानत, सुपुर्दनामा और मोटर दुर्घटना दावा से जुड़े प्रकरणों की सुनवाई होगी। निर्देश के मुताबिक सभी न्यायिक अधिकारी अपने कक्ष में ही सुनवाई करेंगे। न्यायालय में अनावश्यक भीड़ नहीं लगने दी जाएगी। केंद्रीय इस्पात और ग्रामीण विकास मंत्री राज्य मंत्री फग्गन सिंह कुलस्ते आज अपने सीमित प्रवास पर महासमुंद पहुंचे। सर्किट हाउस में उन्होंने क्षेत्रीय सांसद चुन्नीलाल साहू की उपस्थिति में जिला प्रशासन और जिला पंचायत सहित ग्रामीण विकास के अधिकारियों के साथ औपचारिक बैठक की। बैठक में केंद्रीय मंत्री ने प्रधानमंत्री आवास योजना और महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना की विशेष रूप से समीक्षा की। इस दौरान जिले में मनरेगा के तहत मजदूरी और सामग्री भुगतान के करीब चौदह करोड़ रूपये लंबित होने की जानकारी मिलने पर उन्होंने अधिकारियों को दूरभाष पर तत्काल ही भुगतान सुनिश्चित करने के निर्देश दिए। प्रदेश के जिन जिलों में कोरोना संक्रमण के कारण आंगनबाड़ी केन्द्र बंद कर दिए गए हैं, उन क्षेत्रों में हितग्राहियों को टिफिन के जरिए गर्म भोजन दिया जा रहा है। रायपुर, बिलासपुर, रायगढ़, राजनांदगांव जैसे अधिक संक्रमण वाले जिलों में यह व्यवस्था लागू की गई है। इसके अलावा बच्चों या गर्भवती माताओं के परिजनों को केन्द्र में भी भोजन प्रदाय किया जा रहा है। इस प्रक्रिया में कोरोना से बचाव के सभी उपायों का पालन भी सुनिश्चित किया गया है। प्रादेशिक समाचार आप आकाशवाणी रायपुर से सुन रहे हैं।
छत्तीसगढ़ की खबरों से है आपका वास्ता और खबरों की विश्वसनीयता से है हमारा वास्ता। आकाशवाणी समाचार रायपुर के प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ ही हमारे समसामयिक कार्यक्रम आप रेडियो के अलावा अपने मोबाइल पर भी सुन सकते हैं। आकाशवाणी समाचार फेसबुक, ट्विटर और यूट्यूब पर भी उपलब्ध है। हमारा Facebook page Chhattisgarh news on AIR, Twitter handle CG AIR news और हमारा यूट्यूब चैनल है Chhattisgarh AIR news. तो अब रेडियो के साथ ही आपके मोबाइल के जरिए भी हम पहुंच रहे हैं आप तक। छत्तीसगढ़ की हर खबर के लिए सुनते रहिए आकाशवाणी समाचार।
और अब आगे बढ़ते हैं बाकी के समाचारों की ओर। प्रदेश में कोरोना संक्रमितों की पहचान के लिए जांच की संख्या लगातार बढ़ाई जा रही है। पिछले हफ्ते पूरे प्रदेश में लगभग दो लाख बहत्तर हजार सैंपलों की जांच की गई। इस संबंध में स्वास्थ्य मंत्री टीएस सिंहदेव ने कहा है कि प्रदेश के सभी जिलों में रोजाना जांच की संख्या बढ़ाई जाए। स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों ने बताया कि प्रदेश में अभी हर दिन रोज औसतन करीब उनतालीस हजार सैंपलों की जांच की जा रही है, जबकि दिसंबर के अंतिम सप्ताह में ये औसत बीस हजार से कुछ अधिक थी। वहीं कोरोना संक्रमण को लेकर भ्रामक जानकारी या अफवाह फैलाने वालों पर प्रशासन द्वारा कार्रवाई भी की जा रही है। इसी कड़ी में राजनांदगांव में लॉकडाउन की अफवाह फैलाकर आवश्यक वस्तुओं की जमाखोरी और कालाबाजारी करने वालों के खिलाफ प्रशासन ने कार्रवाई करने के निर्देश दिए हैं। राज्यपाल अनुसुईया उइके ने कल खैरागढ़ स्थित इंदिरा कला संगीत विश्वविद्यालय में नाट्य विभाग द्वारा गठित रंगमंडल का उद्घाटन किया। इस मौके पर राज्यपाल ने कहा कि संगीत और कला जीवन के महत्वपूर्ण पहलू हैं। इनके बिना जीवन रसहीन हो जाता है। राज्यपाल ने उम्मीद जताई कि नाट्य विभाग द्वारा स्थापित रंगमंडल देश के अन्य कला संस्थानों के लिए अनुपम उदाहरण बनेगा। भिलाई इंजीनियरिंग कॉर्पोरेशन के मजदूरों ने अपनी विभिन्न मांगों को लेकर आंदोलन शुरू कर दिया है। संयंत्र के मजदूरों ने आज काम बंद करके मुख्य द्वार के बाहर धरना प्रदर्शन किया। इस आंदोलन को Chhattisgarh metal and engineering works union ने भी अपना समर्थन देने का ऐलान किया है। यूनियन के अध्यक्ष आदित्य सिंह और महासचिव अरविंद श्रीवास्तव ने बताया कि मजदूरों को पिछले दो महीने से वेतन नहीं मिला है, इसलिए वे आंदोलन कर रहे हैं। श्रोताओं, आजादी के अमृत महोत्सव पर आकाशवाणी समाचार द्वारा राष्ट्रीय स्तर पर आयोजित की जा रही प्रश्नोत्तरी के तहत आज का प्रश्न है, 1943 में किस भारतीय क्रांतिकारी ने सुभाष चंद्र बोस को इंडियन नेशनल आर्मी आईएनए की कमान सौंपी थी? श्रोता अपने उत्तर व्हाट्सएप नंबर आठ आठ दो छह पांच चार छह दो छह दो पर या email ID Amrit Mahotsav quiz at the rate Prasar Bharati dot G O V dot in पर भेज सकते हैं। इस प्रतियोगिता के लिए एक भाग्यशाली प्रतिभागी को विजेता चुना जाएगा और कल के समाचार प्रभात में उनके नाम की घोषणा की जाएगी। विजेता को ई प्रमाण पत्र और सांकेतिक पुरस्कार दिया जाएगा।
और अब पेश है मौसम का हाल। हरियाणा से लेकर कर्नाटक और महाराष्ट्र के ऊपर बनी द्रोणिका के असर से आज भी राजधानी रायपुर सहित प्रदेश के कुछ स्थानों पर हल्की से मध्यम वर्षा हुई। रायपुर स्थित मौसम विज्ञान केंद्र के मौसम विज्ञानी एचपी चंद्रा ने बताया कि द्रोणिका के प्रभाव से अगले चौबीस घंटों के दौरान प्रदेश के विभिन्न स्थानों पर हल्की से मध्यम वर्षा होने या गरज चमक के साथ छींटे पड़ने के साथ ही ओले गिरने की संभावना है। कुछ खबरें संक्षेप में सुन लीजिए। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने आज रायपुर स्थित अपने निवास कार्यालय में पूर्व प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री की पुण्यतिथि पर उन्हें अपनी श्रद्धांजलि अर्पित की। राज्यपाल अनुसुईया उइके और मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने कल मनाई जाने वाली स्वामी विवेकानंद जयंती पर प्रदेशवासियों को बधाई और शुभकामनाएं दी हैं। अपने संदेश में राज्यपाल और मुख्यमंत्री ने कहा कि स्वामी विवेकानंद के विचारों ने संपूर्ण समाज को एक नई दिशा दी है। असम से लाए गए दो वन भैंसों को वापस असम भिजवाने की मांग को लेकर दायर की गई जनहित याचिका की सुनवाई करते हुए आज छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय ने केन्द्र सरकार के साथ ही छत्तीसगढ़ और असम सरकार को नोटिस जारी कर चार सप्ताह में जवाब मांगा है। छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय ने कवर्धा राजपरिवार के एक सदस्य की हत्या की जांच केंद्रीय जांच एजेंसी सीबीआई को सौंप दी है। कोरोना संक्रमण के बढ़ते मामलों को देखते हुए इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय के अंतर्गत संचालित विभिन्न पाठ्यक्रमों में खाली सीटों पर बारह और तेरह जनवरी को होने वाली स्पॉट काउंसलिंग की प्रक्रिया स्थगित कर दी गई है। राजनांदगांव जिले के अंबागढ़ चौकी स्थित शासकीय कन्या शिक्षा विद्यालय में छठवीं कक्षा में प्रवेश के लिए उन्नीस जनवरी को होने वाली परीक्षा को कोरोना संक्रमण के मद्देनजर स्थगित कर दिया गया है। सरगुजा जिले में नशा मुक्ति के लिए चलाए जा रहे नवा बिहान अभियान के तहत नशीले पदार्थों का अवैध धंधा करने वाले पांच आरोपियों को रघुनाथपुर में गिरफ्तार किया गया है। कोरबा जिले के मोरगा गांव में पुलिसकर्मियों को ले जा रहे एक वाहन के दुर्घटनाग्रस्त हो जाने से दो महिला पुलिसकर्मियों सहित चार लोग घायल हो गए। इन सभी को इलाज के लिए एक निजी अस्पताल में भर्ती कराया गया है। भारत तिब्बत सीमा पुलिस और नेहरू युवा केंद्र संगठन कांकेर के सहयोग से नारायणपुर के दस आदिवासी युवक युवतियों को तेरहवें आदिवासी युवा आदान प्रदान कार्यक्रम के तहत तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद का भ्रमण कराया गया। ये सभी युवा आज नारायणपुर लौट आए हैं। महासमुंद पुलिस ने ओडिशा से आ रहे दो आरोपियों को सिंघोड़ा में गिरफ्तार कर उनके पास से करीब दस लाख रूपए मूल्य का पचास किलो गांजा जब्त किया है। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री कल वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए पुडुचेरी में आयोजित पच्चीसवें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का उद्घाटन करेंगे। कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए राज्य सरकार ने मंत्रालय और सभी विभागाध्यक्ष दफ्तरों के अधिकारियों और कर्मचारियों के लिए घर से ही कार्य करने के संबंध में जारी किए निर्देश। राज्य के स्वास्थ्य विभाग ने होम आइसोलेशन से डिस्चार्ज के संबंध में नए दिशा निर्देश जारी किए। डिस्चार्ज से पहले कोरोना जांच की जरूरत नहीं। और प्रदेश में अगले चौबीस घंटों के दौरान अनेक स्थानों पर हल्की से मध्यम वर्षा होने के साथ ही कुछ स्थानों पर ओले गिरने की संभावना। इसी के साथ प्रादेशिक समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।